आज हम लोग एंजाइम उत्प्रेरण की क्रियाविधियाँ पढ़ेंगे। इसमें हम लोग सामीप्य एवं अभिविन्यास प्रभाव पढ़ेंगे। हम सब जानते हैं कि एंजाइम जैव उत्प्रेरक हैं तथा क्रिया की दर को बढ़ाते हैं। क्रिया की दर बढ़ाने के लिए ये सक्रियण ऊर्जा को घटा देते हैं। सक्रियण ऊर्जा की घटाने के लिए एंट्रोपी घटाते हैं। हम सब जानते हैं कि क्रियाधार विलयन में जब मुक्त अवस्था में उपस्थित होता है तो उसकी एंट्रोपी अधिक होती है। जब वो एंजाइम से बंधित हो जाता है क्रियाधार तो उस दो अणुओं की गति की जो स्वतंत्रता है वो कम हो जाती है। इस कारण से एंट्रोपी घट जाती है। क्रियाधार जब एंजाइम से बंधित होता है तो एंजाइम का संरूपण परिवर्तन होता है, जिसके कारण वो क्रियाधार पर एक तनाव उत्पन्न करता है और क्रियाधार विरूपण, विरूपित हो जाता है। एंजाइम के उत्प्रेरी क्रियात्मक समूहों का एंजाइम के संरूपण में परिवर्तन के कारण क्रियात्मक समूह, समूहों का संरेखण होता है। अतः एंजाइम इन प्रक्रियाओं द्वारा सक्रियण ऊर्जा को घटा देते हैं, क्रिया की सक्रियण ऊर्जा को घटाते हैं तथा बंधन ऊर्जा की सहायता से इस अवरोध को, सक्रियण ऊर्जा का जो अवरोध है उसे पार कर पाते हैं। जब क्रियाधार विलयन में मुक्त अव्यवस्थित अवस्था को छोड़कर एंजाइम से बंधित होता है तब एंट्रोपी की हानि होती है और एंजाइम सतह पर क्रियाधार अणुओं के बंध का एक दूसरे के समीप बंधन करने से उनकी सांद्रता एंजाइम की सतह पर बढ़ जाती है। इस कारण से एंट्रोपी घटती है। इस प्रभाव को हम सामीप्य प्रभाव कहते हैं। एंजाइम क्रियाधार से इस प्रकार बंधन करती है कि जो विघटित होने वाला समूह है वो एंजाइम के सक्रिय स्थल के समीप होता है तथा उसका अभिविन्यास भी सही होता है। तो इस कारण से जब क्रियाधार एंजाइम से बंधित होता है तो उन दोनों के मध्य, क्रियाधार और एंजाइम के मध्य जो उत्पादक संगठन है, जो प्रोडक्टिव कोलिजन है, उसकी संभावना बढ़ जाती है, जिससे कि एंजाइम क्रियाधार संकुल संक्रमण अवस्था को प्राप्त कर लेता है और फिर वह उत्पाद में परिवर्तित हो जाता है। ये बहुत दुर्लभ प्रक्रिया है। यदि ये क्रियाधार और एंजाइम पृथक पृथक विलयन में मुक्त रूप में उपस्थित हो तो उनके मध्य उत्पादक संगठन की संभावना बहुत कम होती है। तो क्रियाधार को विशिष्ट रूप से एंजाइम पर संरेखित करने के लिए कई निर्बल अन्योन्य क्रियाएं कार्य करती हैं। वो एंजाइम के विशेष स्थल पर उपस्थित समूहों के मध्य तथा क्रियाधार के समूहों के मध्य होती हैं, जो इस कारण से क्रियाधार एंजाइम की सतह पर इन निर्बल अन्योन्य क्रियाओं के द्वारा क्रियाधार एंजाइम की सतह पर कस जाता है या उससे जुड़ जाता है और इस प्रकार के सही अभिविन्यास में जब जुड़ता है तो उसे हम अभिविन्यास प्रभाव कहते हैं।
एंजाइम क्रियाधार अणु से इस प्रकार बंधन करती है कि विघटित होने वाला बंध उत्प्रेरक समूह के निकट सही अभिविन्यास में उपस्थित होता है, जिससे कि ईएस संकुल की संक्रमण अवस्था में प्रवेश करने की संभावना बढ़ जाती है, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। यहाँ पर सक्रिय स्थल एंजाइम में उपस्थित है और उसके निकट क्रियाधार उपस्थित है, पर क्रियाधार ना तो सक्रिय स्थल के निकट उपस्थित है और ना ही उसका अभिविन्यास सही है। इस कारण से इस प्रकार जब क्रियाधार जुड़ता है तो उसे हम अनफेवरेबल या प्रतिकूल सामीप्य एवं प्रतिकूल अभिविन्यास कहते हैं। पर जब क्रियाधार एंजाइम के सक्रिय स्थल के निकट है, जैसा कि दूसरे फिगर में दिखाया गया है, तो वहां पे क्रियाधार सक्रिय स्थल के निकट उपस्थित है तो उसका अनुकूलतम सामीप्य है, परंतु अभिविन्यास उसका सही नहीं है, इसलिए प्रतिकूल अभिविन्यास है। तीसरी परिस्थिति में क्रियाधार सही अभिविन्यास तथा सही सामीप्य के अनुसार सक्रिय स्थल पर एंजाइम के जुड़ रहा है, तो इसे हम अनुकूलतम सामीप्य एवं अनुकूलतम अभिविन्यास कहते हैं। जब इस प्रकार से क्रियाधार एंजाइम से बंधित होता है तो ये संकुल निर्मित होता है जो संक्रमण अवस्था को प्राप्त करके उत्पाद में परिवर्तित होता है। दूसरे फिगर में इंड्यूस्ड फिट मैकेनिज्म दिखाई है। इसमें जो एंजाइम है उससे क्रियाधार जब बंधित होता है तो एंजाइम के संरूपण में परिवर्तन आता है। इस ये संकुल के जब संक्रमण अवस्था को प्राप्त होता है तो क्रियाधार विरूपित हो जाता है और वह उत्पाद में परिवर्तित होकर एंजाइम से पृथक हो जाता है। तनाव एवं विरूपण विधि तथा प्रेरित अनुरूप विधि। तनाव विधि के अनुसार ये माना जाता है कि एंजाइम के सक्रिय स्थल की संरचना निश्चित होती है, जबकि क्रियाधार और वो क्रियाधार के संक्रमण अवस्था के संपूरक होती है। तो जब क्रियाधार एंजाइम से बंधित करता है तो एंजाइम उस बंधन ऊर्जा का उपयोग करके क्रियाधार के आबंधों पर तनाव उत्पन्न करती है, जिससे क्रियाधार विरूपित हो जाता है और क्रियाधार संक्रमण अवस्था को प्राप्त करता है। तो इस प्रकार की विधि को हम तनाव एवं विरूपण विधि कहते हैं। जो प्रेरित अनुरूप विधि कोशलैंड ने दी थी, उन्होंने ये माना कि क्रियाधार की संरचना दृढ़ होती है, जबकि एंजाइम की सक्रिय स्थल की संरचना लचीली होती है। जब क्रियाधार एंजाइम से जुड़ता है तो वह एंजाइम के संरूपण में परिवर्तन लाता है। कोशलैंड ने ये दर्शाया कि NAD plus जब लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज से बंधन करता है तो एंजाइम के संरूपण में तेरह एंगस्ट्रॉम का परिवर्तन होता है, जो कि एंजाइम के सक्रिय स्थल पर तनाव उत्पन्न करता है। और इस कारण से जो बंधित क्रियाधार अणु है, उसमें विरूपण वो विरूपित हो जाता है, जिससे ये संकुल संक्रमण अवस्था में प्रवेश करता है और फिर वह क्रियाधार जो है वो उत्पाद में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रकार के परिवर्तन को एंजाइम का प्रेरित अनुरूप परिवर्तन कहते हैं, क्योंकि क्रियाधार के जुड़ने से एंजाइम के संरूपण में परिवर्तन आ रहा है। और यही कारण है कि एंजाइम वृहद अणु होते हैं, जिसके कारण जब उनमें तृतीयक एवं चतुर्थक संरचना उपस्थित होती है और जब क्रियाधार उनसे बंधित होता है तो उनकी तृतीयक एवं चतुर्थक संरचना में परिवर्तन आता है, जिसके कारण क्रियाधार पर यांत्रिक बल लगता है। और यही तृतीयक चतुर्थक संरचना में जो परिवर्तन आता है उसे हम संरूपण परिवर्तन कहते हैं। और इस यांत्रिक बल के कारण ही क्रियाधार जो है वो विरूपित हो जाता है। इस सिद्धांत द्वारा हम ये भी समझा सकते हैं कि क्यों एंजाइम अणु प्रोटीनिक प्रकृति के होते हैं। एंजाइम अणु प्रोटीनिक प्रकृति के इसलिए होते हैं जिससे वो क्रियाधार अणु से सरलता से जुड़ सकें और इसीलिए वो वृहद अणु होते हैं। एंजाइम के सक्रिय स्थल में क्रियाधार बंधन करता है और एंजाइम उस पर बंधन बल लगाती है। तो एंजाइम की जो तृतीयक एवं चतुर्थक संरचना है वह परिवर्तित होती है, उसके संरूपण में परिवर्तन आता है जब क्रियाधार एंजाइम से जुड़ता है। क्रियाधार एंजाइम से कई बलों के अन्योन क्रियाओं के द्वारा जुड़ता है। यह अन्योन क्रियाएँ हैं सहसंयोजी आबंध, हाइड्रोजन आबंध तथा स्थिर वैद्युत आबंध। ये आबंध जो है एंजाइम तथा क्रियाधार में उपस्थित जलरागी एवं जल वैरागी समूहों के मध्य निर्मित होते हैं। अतः ये संकुल बहुत बंधों द्वारा निर्मित होता है। एंजाइम विकृत होने पे इसलिए निष्क्रिय हो जाते हैं क्योंकि एंजाइम ना तो अब क्रियाधार से बंधन कर पाते हैं और जब वो विकृत हो जाते हैं तो उनकी तृतीयक एवं चतुर्थक संरचना नष्ट हो जाती है। तो ना तो वो क्रियाधार से बंधन कर पाते हैं और ना ही क्रियाधार के बंधन से उनके तृतीयक एवं चतुर्थक संरचना में परिवर्तन आ पाता, अर्थात एंजाइम का संरूपण परिवर्तित नहीं हो पाता है, इसलिए एंजाइम निष्क्रिय हो जाते हैं। सक्रिय स्थल की विशेषता इस कारण से होती है कि न्यूनतम तीन समूह क्रियाधार में एंजाइम का सक्रिय स्थल पहचानता है और वो सक्रिय स्थल में उनके सक्रिय स्थल की विशेषता इस कारण से होती है कि सक्रिय स्थल क्रियाधार में तीन समूहों को, न्यूनतम तीन समूहों को पहचानता है, क्योंकि उसके सक्रिय स्थल में निश्चित स्थान पर वह उसके संपूरक समूह उपस्थित होते हैं। तो केवल वही क्रियाधार एंजाइम के सक्रिय स्थल में बंधित कर पाता है, जो जिसको सक्रिय स्थल पहचानता है। इससे स्पष्ट होता है कि एंजाइम केवल एक ही समावयवी से बंधन कर पाएगी दो, दोनों समावयवियों से बंधन नहीं कर पाएगी। इसी कारण से एंजाइम अपनी प्रकृति में विशिष्ट होती हैं और जब क्रियाधार उनसे बंधन कर जाता है तो वो क्रिया की दर को बढ़ा देती हैं और उत्प्रेरण में सहायता करती हैं। अब धात्विक आयन उत्प्रेरण। धात्विक आयन उत्प्रेरण में कई विधियों द्वारा भाग लेता है। वह चाहे एंजाइम से सबलता से जुड़ा हो अथवा एंजाइम द्वारा क्रियाधार के साथ लिया गया हो, वह निम्नलिखित विधियों के द्वारा उत्प्रेरण में सहायता करता है। एंजाइम बंधित धात्विक आयन कई अन्योन क्रियाओं द्वारा क्रियाधार को सही अभिविन्यास में एंजाइम से जोड़ने में सहायता करता है। अथवा क्योंकि धात्विक आयन पे आवेश उपस्थित होते हैं, इस कारण से उन आवेश के सहायता से वह क्रियाधार को संक्रमण अवस्था में स्थिरता प्रदान करने में सहायता करता है। धात्विक आयन उत्क्रमणीय रूप से ऑक्सीकरण अवकरण क्रियाओं में भी भाग ले सकता है, क्योंकि वह इलेक्ट्रॉन या तो ग्रहण कर सकता है अथवा वो दे सकता है। जैसा कि साइटोक्रोम प्रोटीन्स में होता है, वह इलेक्ट्रॉन ग्रहण, उनका लौह जो है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके फेरस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, इलेक्ट्रॉन देकर फेरिक अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। इस तरह से उत्क्रमणीय रूप से अपनी ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तन लाकर ऑक्सीकरण अवकरण क्रियाओं की मध्यस्थता कर सकता है।